हेलो एवरीवन और वेलकम तो ओल इन डेली करेंट अफेर एमसी क्यूज आस तारीक है 30 अकस 2020 तो आज़े देख लेते कौन-कौन से इंपोर्टेंट क्वेशन्स हैं आज क्वेशन्स की और बढ़ने से पहले यह हमारे कुछ प्रेटेंट सस्क्रिप्शन्स है जिने आप ले सकते हैं यली जो प्लान वो 4.99 रूपीस का है मंतली जो वो 99 रूपीस का और ncrt का ब्लान $2.99 रूपीस का तो चलिए बढ़ते हैं आगे questions को start करने से पहले आए कल के question पर बात कर लेते हैं कल मैंने पूछा था कि Falkland Island जो है वो कहाँ पर located है तो आए location देख लेते हैं माप में देखे यह Atlantic Ocean है अगर आप Atlantic Ocean से southward move करेंगे तो यह South America वाला region है तो आप यहाँ पर देखेंगे दो चोटे चोटे आइलेंड आपको दिखेंगे इनका नाम है Falkland Island इसी आइलेंड के बज़े से बगल से जो ओश्यानी करेंड निकलती है cold ओश्यानी करेंड से Falkland Current कहते हैं और यह जो आइलेंड है वो एड्मिस्टर किये जाते हैं United Kingdom के द्वारा तो यह सारी information थी Falkland Island के बारे में चलिए बढ़ते हैं आगे जो हमारा पहला question है वो वोलबेशिया बैक्टीरिया के बारे में है तो आई यह statements को ध्यान से देख लेते हैं पहला statement यह कहता है एक तरह का natural bacteria जो की पाया जाता है insect species में हमारा जो दूसरा statement है वो यह कहता है कि यह जो वोलबेशिया उसका यूज किया जाता है डेंगू को कंट्रोल करने में तो बताए कौन-कौन से statement correct है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों statement बिल्कुल correct है तो option C correct हो जाता है आए जान लेते हैं वोलबेशिया के बारे में देखे जो वोलबेशिया है वो हाल में इन यूज में था क्यों? क्योंकि जो world mosquito program के researchers है न उन्होंने एक नया तरीका खोज निकाला है वोलबेशिया बैक्टिरिया से तो यह चाहके भी यह सारी बिमारियों को spread नहीं कर पाएंगे तो यही एक तरीका है जिससे इन सारी बिमारियों बिमारियों को spread करने से रोका जा सकता है देखे यह वोलबेशिया जो natural bacteria और 60% of insect species में पाय जाता है तो इसलिए जो statement one था बिलकोल correct था further information को देख लें देखे जो वोलबेशिया है न वो safe है किसके लिए humans animals और environment के लिए तो इससे हमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो यह सारी information थी वोलबेशिया bacteria के बारे में चलिए बढ़ते हैं आगे जो हमारा second question है वो GST council के बारे में है हमें यह बताना है कौन-कौन से statement incorrect है यानि not correct है तो आई यह statements को देख लेते हैं पहला statement यह कहता है जो GST council वो एक तरह की statutory body है जो मारा दूसरा statement वो यह कहता है कि जो GST council है न उसको chair किया जाता है governor of RBI के द्वारा तो बता यह कौन-कौन से statement incorrect है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों statement जो न वो incorrect है इसलिए option C correct हो जाता है बोथ one and two तो आई जान लेते हैं GST council के बारे में देखे GST council की बैठक हाल में ही हुई थी ठीक है इसलिए यह news में था GST council देखे meeting क्यों हुई थी यह भी जान लेते हैं आपको पता है कि GST जब से apply हुआ है तब से state government को बहुत loss होता है revenue का बहुत loss होता है जैसे मैंने आपको उस दिन बनाया था न revenue neutral rate के बारे में और input tax input credit mechanism के बारे में जब input credit mechanism आ जाता है GST regime के अंतरगर्द तो हमें GST follow करना है इसलिए input credit mechanism को भी follow करना पड़ता है और उस वज़े से क्या होता है जो पहले revenue generation होता था tax के base पे अब वो इस regime के अंतरगर्द बहुत कम हो गया है तो क्या करेगी central government state government को क्या करेगी इस चीज़ के लिए compensate करेगी compensating state on account of revenue loss ठीक है implementation of GST and CES collection जबसे GST का implementation हो गया तब से collection of CES जो होता है वो भी कम हो गया है तो इसलिए ये news में था further information को देख ले थे जो GST council है वो constitutional body ये ना कि statutory body और ये mention है कि इस article में article 279A में इसलिए जो पहला statement था incorrect था GST council जो ना वो chair की जाती किसके दोरा union finance minister के दोरा ना कि RBI के governor के दोरा इसलिए जो दूसरा statement था वो भी incorrect था बाकी जो members होते हैं उनको भी देख सकते हैं देखिए इसमें union state minister होते हैं किसके revenue और finance के और minister of in charge minister in charge of finance और taxation किसके होते हैं सारे states के तो ये सारे information थी GST council के बारे में चलिए बढ़ते हैं आगे जो मारा third question है वो tribal group के बारे में है नीचे कुछ particularly vulnerable tribal group के नाम mention है जो कि अंडमाने निकोबार आइलेंड में पाई जाती है हमें बताना है इन में से कौन-कौन सी ट्राइब है वो अंडमाने निकोबार आइलेंड से related है तो आई ये tribes को देख लेते हैं पहली है जरावाज, ओंजीस, शॉम्पेंस, नौर्सेंटरलीस, जुवांस और कोयाज तो हमें बताना है कौन-कौन सी ट्राइबल ग्रूप अंडमान निकोबार आइलेंड से related है या पाई जाती हूँ आपे तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जरावाज, ओंजीस, शॉम्पेंस और नौर्सेंटरलीस ये सारी अंडमान निकोबार की tribes है तो इसलिए जो option B होता है वो correct हो जाता है देखिए जो ये tribe group है ये बार-बार news में आ रहा है और अगर कोई भी चीज दो-तीन बार लगात दार news में आती है तो वो UPSC perspective से बहुत important हो जाती है इसलिए मैंने इसको दुबारा से frame किया इस question को तो आप इस पे पूरा ध्यान दे और आपको पता है जो vulnerable tribal group होती है वो तो वैसे ही important होती है और ये सारी इंडिया की है तो और भी ज्यादा important हो जाती है UPSC के लिए चलिए बढ़ते हैं information की ओर देखिए ये सारी tribes तो जी थी न वो फिर उसी लिए COVID-19 के वज़े से news में थी जो पिछली बात था उसी वज़े से news में थी देखिए ये जो particularly vulnerable tribal group है न वो अंडमान और निकोबार्ग आइलेंड के रीजन में कौन-कौन सी पाई जाती है ग्रेट एंड फिचर्स की हैं फदर information को देख लेते हैं देखिए जो जुआंग ट्राइब है न वो ओडिसा की और कोयास जो ट्राइब है वो लक्षविदीप आइलेंड की है तो यह सारी information थी इस tribal group के बारे में चलिए बढ़ते हैं आगे देखिए जो मेरा fourth question है वो और्दू से related है आई 8 schedule में जितनी भी languages mentioned है constitution में उनमें से एक language है जो हमारा तीसा statement है वो यह कहता है कि यह major language है कि किधा कहा की South Asia की तो बताए कि कौन-कौन से statement correct है तो मैं आपको बता देना चाहता हूं तीनों के तीनों जो statement है वो बिलकुल correct है इसलों option D correct हो जाता है आए देख लेते हैं इसके बारे में देखी हाल में न्यूज में था क्यों क्योंकि वर्ल्ड उर्दू conference हुआ है 2020 वाला जो organize किया किया था किसके दौरा national council for promotion of उर्दू language ठीक है तो इसलिए न्यूज में था देखे आपको बता दे कि जो उर्दू language न वो डबलफ हुई थी और फ्लरेश हुई थी कब डेली सल्टनेट के स्टाइम पे ही 12 से 16 सेंचुरी के बीच में जब से जब मुगल एमपायर आया कब 16 से 19 सेंचुरी के बीच में तो यह जो होता है न यह जो उर्दू language है वो बहुत सारे court poets के द्वारा यूज की गई अपनी poetry और writings में इसलिए जो statement 1 था बिलकुल correct था अब देखे जो उर्दू language है वो schedule 8 में जितनी भी languages mentioned है constitution में से उन में से एक language है और कुछ states की तो यह official language है किनकिन state की कश्मीर, तलंगाना, यूपी, बिहार, नियो दिल्ली और पस्चे मंगाल की तो इसलिए दूसरे statement भी बिलकुल correct था अगर उर्दू और हिंदी दोनों को combine कर लिया जाए तो यह दोनों मिलके क्या हो जाती है third largest speech community बन जाती है पूरे world में और देखे उर्दू जो language है वो major language है कहां कि South Asia कि किनकिन country हो में बोली जाती है इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, मांगला देश, नेपाल तो यह सारी information थी उर्दू के बारे में चल इस ocean में originate हुआ था, तो आए options को देख लेते हैं North Atlantic Ocean में, South Atlantic Ocean में, Pacific Ocean में और Indian Ocean में, तो बताए यह correct option कौन सा है, तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ, यह North Atlantic Ocean में हुआ था, इसलिए option A correct हो जाता है, आए जान लेते हैं इस hurricane के बारे में, देखे जो hurricane लोरा है न, उसका जो South Central US में, इसकी wind speed जो थी, वो 250 km पर आवर थी, और जो origination कहां से हुआ था इसका, North Atlantic Ocean से, जो hurricane लोरा था न, वो category 4 का storm था, ठीक है, category 4 का मतलब होता है, जो wind speed थी, वो 130 से लेके 156 miles पर आवर के हिसाब से थी, अब देखे जो ऐसा storm होता है न, उसका impact क्या हो सकता है, यह trace को ख देखे जो category का division होता है न, वो sapphire, simpsom, hurricane, wind scale के according होता है, उसमें speed के according, इनका division किया जाता है कि यह category 1 में, category 2 में, category 3, category 4, category 5, पाच scale में division होता है, आएजे map में देख लेते हैं इसको, देखे यह North Atlantic Ocean का region है, यहां से start होके, यहां तक आया है, यह जो आपका region है, वो Hudson Bay के पास क तो यह सारी information थी, इस hurricane के बारे में, चले बढ़ते आगे, जो हमारा sixth question है, वो some for all initiative के बारे में है, यह कभी-कभी news में देखा जाता है, हमें यह बताना है कि यह जो initiative है, वो किस global initiative से related है, तो आईए options को देख लेते हैं, पहला option है, SDG से related है, sustainable development goal से, option जो दूसरा है, वो है, वर्ल बैंक, multi country, AIDS program, option जो तीसरा है, वो climate action plan, या none of the above, तो बताईए किस से related है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, some for all initiative जो है, वो sustainable development goal से relative है, तिसले option जो यह होता है, वो correct हो जाता है, आए जान लेते हैं, इस initiative के बारे में, देखें, जो initiative था न, वो हाल में यूज मे था, क्यों, क्योंकि sustainable mobility for all initiatives ने अपनी report जादी किये, रिपोर्ट में यह पाया गया न, कि पूरे world में, पूरे world में कोई भी एक ऐसा country नहीं है, either developed or developing, जो इस sustainable development goal को अचीव करने के लिए कुछ काम कर रहा हो, मतलब sustainability and transportation sector को अचीव करने के लिए कोई काम नहीं कर रहा है, जो SDG को लेके, वो सारे कुछ ठंडे बस्ते में पढ़ा हुआ है, इसलिए यह news में आया था, तो आज़े देख लेते further information क्या क्या है, देखी जो some for all initiative था न, उसको launch किया गया था 2017 में, यह एक umbrella platform है, जिसमे 55 public और private organization and companies हैं, जो साथ में मिलके collectively क्या करेंगे, implement करेंगे SDG को, औ transform करेंगे transport sector को, तो यह initiative के अंदर सोचा गया था, एक report charter की गई है, जिसमें global roadmap for action है, इस roadmap के अंतरगत है क्या, यह एक तरह का catalog है, जिसमें सारी policy measures mentioned है, जो कि already use की जा सुकी हैं, और test की जा सुकी हैं, पूरे world में, और यह जो है न, अगर इस roadmap को follow किया जाए, तो यह achieve कर सकत यह four policy goals को, किनको किनको, universal access को, efficiency को, green mobility को और safety को, तो यह सारी information थी, इस initiative के बारे में, चलिए बढ़ते हैं आगे, जो हमारा seventh question है, वो conservation of arctic, flora and fauna के बारे में है, हमें बताना कि कौन कौन सी जो countries है, वो member है, conservation of arctic, flora and fauna की, तो countries के नाम mentioned है, United States, Japan, Russia, France और Sweden, तो बताएं कौ कौन member है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, US इसका member है, Russia इसका member है, Sweden इसका member है, इसे आपको जो option D होता है, वो correct हो जाता है, आए देख लेते हैं, इसके बारे में, देखें, जो conservation of arctic, flora and fauna है, वो एक तरह का bio diversity working group है, किसका arctic council का, ठीक है, arctic council में आपको पता है, कि आठ member, आठ countries है, तो आठो countries में एक-एक national representative को assign किया जाता है, जो कि इसमें part लेते हैं, further information है कि कौन-कौन सी countries है, उनको भी देख लेते हैं, कौन-कौन सी है, Canada, Greenland, Finland, Iceland, Norway, Sweden, Russia and US, आपको लगेगा कि arctic वाले region में US कहां से आ गया, तो जो आप Alaska वाला region देखते हैं न, corner में, तो वो जो region है, वो US के इंतर गताता है, तो इसलिए US भी इसका part है, आए इन सारे countries को Arctic Council के जितनी भी countries हैं, उनको map में भी देख लेते हैं, तो यह Arctic Ocean का top view है, Arctic Ocean का top view में आप देखेंगे तो आपको Russia दिखेगा, और इधर आपको US दिखेगा, Alaska ला रीजन में, Canada दिखेगा आपको, Greenland और Denmark दिखेगा, Iceland यहाँ पर दिखेगा, और जो फदर है वो यह है, Norway, Sweden और Finland, तो यह सारी countries है, Arctic Council की, और यह सारे members हैं, इसी conservation of Arctic Flora and Fauna के, तो यह सारी information थे, इसके बारे में चलिए बढ़ते हैं, जो हमारा 8 question है, वो यह है कि हाल में ही, 5th edition लाउंच हुआ है, कि का, Wasteland Atlas का, जो कि release किया गया, किसके दौरा, Ministry of Rural Development की दौरा, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, हमें स्टेटमेंस को देखना है, तो आए स्टेटमेंस को देख लेते हैं, पहला स्टेटमेंट यह कहता है, कि जो one third है न country का, वो wasteland है, जो दूसरा स्टेटमेंट ह वो कहता है, जो per capita availability है, अगरिकल्चर लैंड की, इंडिया में, वो कम है, वर्ल्ड की per capita अगरिकल्चर लैंड से, जो हमारा तीसरा स्टेटमेंट वो यह कहता है, जो wastelands है, उसकी mapping exercise है, जो वो की जाती है, किसके दौरा, Indian remote sensing satellite के दौरा, तो बताए कौन कौन सा स्टेटमें correct है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, second और third statement बिल्कुल correct है, लेकिन first statement वो incorrect है, इसलिए option जो A होता है, वो correct हो जाता है, आईए देख लेते हैं, इसके बारे में, देखें, wasteland जो था न, वो हाल में इन्यूज में था, क्योंकि ministry of ruler development ने अपना fifth edition launch कर दिया है, wasteland Atlas का, ठीक है, जो last edition आया था, वो कब आया था, 2011 में, इसकी findings को देख लेते हैं, देखें, जो wasteland है न, वो इंडिया में है, वो extent कहां था कि उसकी 55.76 million hectare, मतब इतना जाता wasteland है पूरे इंडिया में, अगर इसको percentage में calculate करेंगे, पूरे geographical area के comparison में, तो यह कितना है, 16.96, यानि percent है, तो यह one-third तो नहीं है, one-third से कम है, तो इसलिए पहला statement जो था, वो incorrect था, further information को देखें, देखें, जो इंडिया का total land area है न, वो 2.4% है, किसका world के comparison में, पूरे world में, जो इंडिया में total land area, वो कितना 2.4% है, और 2.4% support करता है, कितनी world population को, 18% की world population को, मतलब इंडिया क अगर population ले लें, तो world population के comparison में, हमारा जो population वो 18% है, तो 2.4% land area जो है, वो accommodate करता है, कितने को, 18% of world population को, तो अगर इसका comparison देखें, हम per capita availability of agriculture land के हिसाब से, तो इंडिया के पास जो आता है, वो 0.12 hectare आता है, per capita के हिसाब से, और world का कितना आता है, 0.29, तो यह world के, world से अगर compare करेंगे इंडिया का, तो per capita agriculture land की जो ability है, वो इंडिया में कम है, क्योंकि हमारी population जादा है, तो per capita के हिसाब से, हमारा world के comparison में कम हो जाता है, इसे जो दूसरा statement का, वो बिलकुल correct था, जो wasteland की mapping की जाती है, वो carry की जाती है, किसके दोरा, Indian remote sensing satellite data के दोरा, तो यह सारी information थी, wasteland के बारे में, चलिए बढ़ते हैं आगे, जो हमारा ninth question वो Sinai Peninsula के बारे में है, आए statements को नहां से देख ले, पहला statement कहता है, यह अफरिका में located है, दूसरा statement यह कहता है, जो Sinai Peninsula है, वो situated है, Mediterranean Sea और Red Sea के बीच में, जो हमारा तीसा statement वो यह कहता है, जो Sinai Peninsula है, वो land bridge की तरह काम करता है, किसके बीच में, एशिया और अफरिका के बीच में, तो बताए यह कौन कौन से statement correct है, तो मैं आपको बता देना चाथ हो, दूसरा तीसरा statement बिलकुल correct है, लेकिन पहला incorrect है, इसलिए option C correct हो जाता है, आए जान लेते हैं, इसके बारे में, देखी जो Sinai Peninsula है न, वो Egypt का पार्ट है, लेकिन Egypt का यही एक ऐसा पार्ट है, जो Asia में आता है, ना कि Africa में, अगर आप देखेंगो ऊपर नीचे तो यह Mediterranean Sea और Red Sea के बीच में है, यह Red Sea आपका mention है, और यह जो area है, Sinai Peninsula का, वो land bridge की तरह काम करता है, किसके बीच में, Africa to Asia के बीच में, इसलिए जो second और third statement थ और पहला वाला incorrect इसलिए था, क्योंकि यह आता तो Egypt में है, लेकिन यह part किसका है, एशिया का है, तो यह सा information थी, Sinai Peninsula के बारे में चलिए बढ़ते हैं, जो हमारा 10th question है, उसमें कुछ pair mention किये गए हैं, एक तरफ regional cyclone है, दूसरे तरफ region है, हमें बताना है कौन सा pair correctly matched है, तो द chiphoons है, वो कहां पे देखे जाते हैं, China Sea में और Pacific Ocean में, hurricanes जो है वो देखे जाते हैं, Caribbean Sea और Atlantic Ocean में, tornadoes जो देखे जाते हैं, वो West Africa और Southern Asia में, और Willys Willys जो देखा जाता हैं, वो North Western Australia में, तो बताएं कौन कौन से cyclone किस region में originate होते हैं, और कौन सा pair correctly matched है, तो मैं आपको बता द सारे के सारे साइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षाइक्षा वह गिनी आइलेंड औफ एफरीका यानि इधर के रिजन में दिखेंगे आपको और युएसे में देखने को मिलते हैं तो यह सार इंफोर्मेशन थी इंस तो प्रोपिकल साइकलों के बारे में चली बढ़ते हैं आगे okay, that's the end of the video if you found it knowledgeful please hit the like button and subscribe to our channel one thing more if you want to access our free study material you can join our telegram group, the link will be provided in the description box and thank you for watching the video, have a good day